नमस्कार दोस्तों ताज़ा खबरों में तो इस समय कोर्बा से आत्महत्या का मामला सामने आया है, कोर्बा में कलर्क ने कर लिया सुसाइड, खाना खाकर परिवार सो रहा था, सुबह फासी के फंदे पर लटकी मिली लाश, जाच कर रही पुलिस, चत्तीसगर के कोर्बा जि पुलिस अब मामले की जाच में जुटी है, जानकारी के मुताबिक देवगाओ निवासी सत्यनारायन मरावी हर्दी बजार तहसील कार्याले में उप पंजियक किकलर के रूप में पदस्त थे, उन्होंने गुरुबार रात को अचानक फासी लगा कर आत्महत्या कर लिया है घटना के बाद तहसील कार्याले के कर्मचारियों और अधिकारियों ने शोक व्यक्त किया है, घटना को लेकर परिवार वालों ने बताया कि गुरुबार रात को हम सब खाना खाकर सोने चले गए थे, सत्यनारायन ने भी खाना खाया था, इसके बाद वो अपने कमरे में च शव लटका हुआ था, ये देखती ही हम हैरान हो गए, रात को कब ये सब हुआ कुछ पता ही नहीं चला, परिवार वालों ने यह भी बताया कि सत्यनारायन काफी शांत स्वभाव के थे, वो ज्यादा किसी से बाद भी नहीं करते थे, शव देखने के बाद परिजनों ने पुलिस को जानकार दी, तब शव को नीचे उतारा गया, फिर पोस्ट मॉटम के बाद शव परिजनों को सौब दिया गया है, सत्यनारायन के परिवार में उनकी बीवी के अलावा उनके तीन और बच्चे भी थे, फिलहाल अब तक इस मामले में यह पता नहीं चल सका है कि क लर्क ने क्यों सुसाइट किया है?